पानिपत के शिवनगर में गांधी मंडी के पास थित्य महसाथभी के लाश्वती जैन अस्पताल में आज डायलेसिस यूनिट का उद्घाटन किया गया जिसमें काफी कम फिसमें लोगु का इलाज किया जाएगा इतना ही नहीं जो लोग गरीब हैं उनका आखु का भी फ्री में इलाज किया जाएगा आज डायलेसिस यूनिट के उद्घाटन के अफसर पर बीजीपी पाशद्वा उद्ध्योग पती वीजे जैन पहुचे और उन्होंने रिबन काटकर उद्घाटन किया इस मोकी पर संस्था द्वारा अस्पताल में कई उपकरन भी दिये गए मही समोकी पर पहुचे उद्ध्योग पती वीजे जैन ने क्या कुछ कहा वो भी सुनी संस्था के साथियों के दुवारा कि किसी ने ओपर संथेटर में उपकरन दिये हैं उनका भी उद्धार किया है इन्हों किसी भी मरीज को कहीं भी ले जाने के लिए संस्था की तरफ से रखी गई इसमें लगवग 20-25 के करीब बैड़ अभी है लेकिन संस्था का लक्स है कि इसको 2300 बैड का एक बड़ा होस्पिटल मनाया जाए अब बराबर की जगए भी ले ली गई है तो संस्था दिन पर दिन तरक्की कर रही है और पूरे ही समाज के दुवारा ये सहयों कर दे करके यहां पर सबसे बड़ी खास बात है वही संस्था की पर्धान का कहना के अस्पेटाल में सबही तरह की बीमारियों का इलाज करने के लिए डॉक्टर्स मुझूद है इतना ही नहीं ओपीडी की फीज भी काफी कम है ताकि जो लोग गरीब और असहाय हैं उनकी मदद की जा सकी. आप लोगों का बहुत बहुत दन्यवाद आपने हमारे को वो दिया। मई संस्था की पदादिकारों ने बताया कि एक एम्बूलस भी अस्पताल को दी गई है। इस हॉस्पिटल में नेतर विशेशगे हैं, हर महीने नेतर के ओपरेशन किया जाते हैं, जिसमें बहुत सारे लोगों का फ्री ओपरेशन किया जाता है। डिलिवरी करवाई जाती है, फिजियो थेरैपी है, जनरल सर्जन है, फिजीशन है और बीडियेस हैं, जो डेंटल चेर हो काफी फेमस हैं और इसके इलावा खून की जाज भी निशुल्प की जाती है। डक्टर की पर्ची से लेकर दवाईयों तक जहां मरीजों का इलाज करवाने में खर्चाता है, वही अब इस हस्पताल में काफी कम फीस में मरीज डालेसिस करवा सकेंगे, साथ ही अन्य बिमारियों का इलाज भी मरीज काफी कम फीस में करवा सकते हैं। वोसुप पानी पत्कली परदी पान्च्वाल के साथ कुलवन सिंग